गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लेसन नंबर नाइन कुत्ते की सीख, उसका स्वाध्याय करेंगे। पहला प्रश्न, सही विकल्प पसंद कीजिए। फर्स्ट, सबकी नज़र बचाकर खरहा कहाँ रहता था? झाड़ी में। सेकंड, खरहा क्यों भागा? तो शिकारी कुत्ता पीछे पड़ा था। थर्ड, कुत्ता खरहे को क्यों न पकड़ पाया? क्योंकि खरहा अपनी जान बचाने के लिए भाग रहा था। फोर्थ, खरहा जिसमें रहता था वह झुरमुट कैसा था? घना। फिफ्थ, खरहा झुरमुट में कुत्ते को न मिला क्योंकि उसकी उम्र अभी लंबी थी। सिक्स, कुत्ते और खरहे की दौड़ कितनी देर तक जारी रही? चार मिनट तक। सेवन, कुत्ते की खाली जगह सुनकर खरहा सोते से जागा। सांस। एट्थ, कुत्ते और खरहे की दौड़ कहाँ जारी रही? खेत में। नाइन्थ, लोमड़ी ने क्या कहकर कुत्ते को संबोधित किया? मामा। टेंथ, खरहे को पकड़ने के पीछे कुत्ते का उद्देश्य खाली जगह का भोजन पाना था। एक दिन। इलेवन, सब खाली जगह जान बचाकर रोटी कमाने की सीख देते हैं। तो शास्त्र। ट्वेल्थ, संकट में प्राण बचाने के लिए सारी खाली जगह लगा देनी चाहिए। शक्ति। थर्टीन्थ, खरहा कहाँ रहता था? वन की कंटीली झाड़ी में। फोर्टीन्थ, खरहा क्या खाता था? घास की फुनगिया। फिफ्टींथ, कुत्ता झाड़ी में सूंघ सूंघ कर क्या छानता था? वन के जीव जंतुओं को। सिक्सटीन्थ, खरहा नींद से क्यों जाग गया? कुत्ते की सांस की आवाज़ सुनकर। सेवनटीन्थ, कुत्ते और खरहे के बीच दौड़ कहाँ और कब तक चली? तो खुले खेत में चार मिनट तक। एटीन्थ, लोमड़ी क्या देख रही थी? कुत्ते का दौड़ में खरहे से हार जाना। क्वेश्चन सेकंड, एक एक वाक्य में प्रश्नों के उत्तर दीजिए। फर्स्ट, लोमड़ी क्या देख रही थी?
आंसर, लोमड़ी खेत में कुत्ते को खरहे का पीछा करते हुए तथा खरहे का बीहड़ वन में छिप जाना और कुत्ते का इधर उधर सूंघकर वापस जाना देख रही थी। सेकंड, रोटी कमाने के विषय में शास्त्रों में क्या बताया है? कुत्ते की सीख काव्य के आधार पर बताइए। आंसर, शास्त्रों ने कहा है कि अपनी जान बचाकर ही रोटी कमाना चाहिए। रोटी के लिए जान को खतरे में नहीं डालना चाहिए। इस कथा काव्य में भी कुत्ता और खरगोश के जरिए यही सीख दी गई है। क्वेश्चन थर्ड, निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्य में उत्तर लिखिए। फर्स्ट, खरहा कहाँ और कैसे रहता था? आंसर, वन के भीतर एक घनी झुरमुट थी, खरहा उसी झुरमुट में रहता था। वह इस बात की सावधानी रखता था कि उस पर किसी की नज़र न पड़े। सेकंड, खरहा झाड़ी से क्यों भागा? आंसर, एक दिन वन में एक शिकारी कुत्ता आ गया। वह वन की झाड़ियों में सूंघ सूंघ कर अपना शिकार खोजता था। शिकारी की खोज में सूंघता सूंघता वह उस झाड़ी के पास पहुंचा जिसमें खरहा रहता था। कुत्ते की सांस का स्वर सुनकर जब उसकी आंख खुली तो वह अपनी जान लेकर भागा। थर्ड, कुत्ता निराश क्यों हो गया? आंसर, चार मिनट तक कुत्ता खरहे का पीछा करता रहा। अंत में सामने एक घनी कंटीली झाड़ी देखकर खरहा छलांग लगाकर उसमें घुस गया। कुत्ते के लिए कंटीली झाड़ी में घुसना संभव नहीं था, इसलिए वह निराश हो गया। फोर्थ, कुत्ते और खरहे वाली घटना को देखने वाली लोमड़ी ने कुत्ते से क्या कहा? आंसर, कुत्ता चार मिनट तक खुले खेत में खरहे का पीछा करता रहा, पर वह उसे पकड़ नहीं पाया। तभी सामने कंटीली झाड़ी देखकर खरहा उसमें घुस गया। इस घटना को देखने वाली लोमड़ी ने कुत्ते से कहा, इतने मोटे ताजे हो फिर भी थक जाते हो और वन के जीव जंतुओं को भी नहीं पकड़ पाते। फिफ्थ, कुत्ते ने लोमड़ी को क्या उत्तर दिया? आंसर, लोमड़ी ने कुत्ते से कहा कि वह इतना मोटा ताजा है, फिर भी थक जाता है और छोटे छोटे जीव जंतुओं को भी नहीं पकड़ पाता। यह सुनकर कुत्ते ने कहा, यह बात नहीं है, वास्तव में मैं अपने भोजन के लिए दौड़ रहा था, पर खरहा अपनी जान बचाने के लिए अपनी सारी शक्ति लगाकर भाग रहा था, इसलिए मैं उसे नहीं पकड़ पाया। क्वेश्चन फोर्थ, चार पांच वाक्यों में उत्तर। फर्स्ट, कुत्ते की सीख काव्य से क्या बोध मिलता है? आंसर, इस काव्य में एक शिकारी कुत्ता एक खरहे का पीछा करता है और खरहा अपनी जान बचाने के लिए भागता हुआ एक कंटीली झाड़ी में छिप जाता है और उसकी जान बच जाती है। इस काव्य से यह बोध मिलता है कि चाहे छोटा जीव हो या बड़ा, कमजोर हो या शक्तिशाली, जब उसके प्राणों पर बनाती है तो उसमें अद्भुत शक्ति आ जाती है। व्यक्ति को संकट के समय अपनी सारी शक्ति लगाकर अपनी जान बचानी चाहिए। सेकंड, कुत्ते की सीख को कहानी के रूप में लिखिए। आंसर, एक जंगल में एक घनी झुरमुट में एक खरगोश छिपकर रहता था। वह चुनकर नर्म नर्म घास खाता था और किसी को देखता था तो झाड़ी में छिप जाता था। एक बार जंगल में एक शिकारी कुत्ता आया। वह शिकार की खोज में झाड़ी झाड़ी सूंघने लगा। वह सूंघते सूंघते उस झुरमुट के पास पहुंचा जिसमें खरगोश रहता था। आहट पाते ही खरगोश भाग खड़ा हुआ। कुत्ता लगातार चार मिनट तक खुले खेत में उसका पीछा करता रहा, पर वह उसे पकड़ नहीं सका। तब तक सामने एक कंटीली झाड़ी आई और खरगोश छलांग लगाकर उसमें छिप गया। कुत्ता इधर उधर सूंघकर निराश होकर वापस जाने लगा। एक लोमड़ी खड़ी खड़ी यह सारी घटना देख रही थी। उसने कुत्ते से कहा, मामा तुम हार गए। तुम इतने मोटे ताजे हो पर वन के छोटे छोटे जीव जंतुओं को भी नहीं पकड़ पाते। कुत्ते ने लोमड़ी से कहा, अरे पगली, तुम इस रहस्य को नहीं समझ सकती। मेरे और खरहे के दौड़ने में अंतर है। मैं उसके पीछे अपने भोजन के लिए दौड़ रहा था, जबकि खरहा अपनी जान बचाने के लिए भाग रहा था। कहा गया है कि कोई भी उद्यम करो तो जान बचा कर करो, पर संकट आने पर अपनी पूरी ताकत लगाकर अपनी जान बचाने की कोशिश करो। क्वेश्चन फिफ्थ, पंक्तियों का भावार्थ स्पष्ट कीजिए। फर्स्ट, कहते हैं सब शास्त्र कमाओ रोटी जान बचाकर, पर संकट में प्राण बचाओ सारी शक्ति लगाकर।
आंसर, शास्त्रों में कहा गया है कि जान महत्वपूर्ण है। अपनी जीविका के लिए वही उद्यम करो जिसमें जान पर कोई आँच न आए, पर जब जान पर संकट आए तो प्राण रक्षा के लिए अपनी पूरी शक्ति लगा दो। ऐसे अवसर पर शरीर में विशेष शक्ति आ जाती है। ग्रामर, उसमें पहला पर्यायवाची शब्द बताइए। जुरमुट झाड़ी, शिकारी आखेटक, कंटीली कांटेदार, बीहड़ भयावह, दीवानी पगली, शक्ति जोर, खरहा खरगोश, उमर आयु, सांस श्वास, देह शरीर, लेकिन परंतु। विलोम शब्द बताइए। एक अनेक, दूर निकट, आखिर पहले, पीछे आगे, निराश आशावाद, मोटी पतली, भीतर बाहर, समझ ना समझे। शब्द समूह के लिए एक शब्द बताइए। फर्स्ट, शाखा का सिरा फुनगी। सेकंड, कंटीले पौधों का समूह झाड़ी। थर्ड, दौड़ने की प्रतियोगिता दौड़। फोर्थ, जोतने बोने की जगह खेत। फिफ्थ, विवेचनात्मक ज्ञान विषय ग्रंथ तो शास्त्र। सिक्स्थ, पास पास उग आए पेड़ों का समूह जुरमुट। सात, पांच उंगलियों सहित हथेली का अगला भाग पंजा। एट्थ, उछलकर कूदना छलांग। संधि विच्छेद कीजिए। निराशा निः प्लस आशा, संसार सम प्लस सार, पुरुषार्थ पुरुष प्लस अर्थ, सूर्यास्त सूर्य प्लस अस्त। समास का प्रकार बताइए। जीव जंतु कर्मधारय। निराश जिसमें आस नहीं है वह बहुव्रीहि। भाववाचक संज्ञाएं बताइए। बचाना बचाव, दूर दूरी, छिपना छिपाव, शिकारी शिकार, खैर खैरियत, निराश निराशा, थकना थकावट, चुनना चुनाव। निम्नलिखित वाक्यों में से भाववाचक संज्ञाएं बताइए।
फर्स्ट, खरहे की उम्र अभी लंबी थी तो उम्र। सेकंड, खरहे ने कुत्ते की सांस सुनी तो सांस। थर्ड, खरहा जान लेकर भागा, जान। फोर्थ, कुत्ता जोर लगाकर उसके पीछे दौड़ा तो जोर। फिफ्थ, खरहा एक छलांग भरकर बीहड़ में छिप गया तो छलांग। सिक्स, खरहे ने खुद को बचाने में सारी शक्ति लगा दी तो शक्ति। कर्तृवाचक संज्ञाएं बताइए। घास घसियारा, देखना दृष्टा, शिकार शिकारी, कमाना कमाऊ, बचाना बचवैया, खाना खवैया, शास्त्र शास्त्रकार। मुहावरे के अर्थ बताइए। उसमें फर्स्ट, आंख बचाकर रखना तो नज़र से दूर रहकर जीना। सेकंड, पीठ पर काल होना तो सिर पर मौत होना।
Thank you.